हाय फ्रेंड्स, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी गेम सतीश धाईफुली जी की वीडियो रिकमेंडेशन है। उन्होंने मुझसे 1966 Herman Pilnik versus Vasily Smyslov के गेम के ऊपर वीडियो बनाने के लिए कहा था। शुरू करता हूँ। यहाँ Herman Pilnik ने e4 के साथ शुरू किया, e5 यहाँ Smyslov ने खेला, knight f3, knight c6, bishop b5, Ruy Lopez a6, bishop गया a4 स्क्वायर पर, knight f6 castle by white, bishop आया b7 स्क्वायर पर, देन हुआ d3, b5 दोबारा बिशप पर अटैक हुआ, देन बिशप ये गया b3 स्क्वायर पर, d6 c3 और अब यहाँ vasily Smyslov ने कैसल किया, क्वीन गई e2 स्क्वायर पर, देन नाइट a5, बिशप पर किसी तरह का टारगेट है, बिशप c2 स्क्वायर पर, दैट्स ओके, c5 और c5 का मतलब यहाँ क्या होगा, c पॉन आगे पुश करना, देखते हैं, रुक आया d1 स्क्वायर पर, then queen c7, knight at b goes to d2, then रुक आया e8 स्क्वायर पर और यहाँ से ये रुक सबसे ज्यादा प्रेशर इस गेम में बनाकर रखने वाला है। आप देखिएगा किस तरह से, knight f1 h6, knight e3, bishop आया f8 स्क्वायर पर, पोजीशन बिल्कुल इक्वल है, बिशप d2, देन हुआ bishop e6, d4, e takes d4, c takes d4, then knight गया c4 स्क्वायर पर। नाइट एक्सचेंज आस्किंग है और अगर कर लिए जाते हैं तो इश्यूज नजर आ ही गए हैं। मेरे ख्याल से डी पॉन पुश जरूर यहाँ बेहतर मूव होता, पहले यहाँ नाइट पर अटैक होता और नाइट जो इतने खतरनाक आउटपोस्ट पर जा सकता था उससे बचने का मौका मिलता। ब्लैक सर्टनली यहाँ नाइट एक्स ई थ्री की ही ऑप्शन को पहले चुनता। खैर यहाँ पर पहले खेला गया डी टेक्स सी फाइव और ऐसा करने के बाद डी टेक्स सी फाइव होना ही है, देन हुआ knight takes c four, bishop takes c four और बिशप को वो जो चाहिए था वो यहाँ मिल चुका है। क्वीन पर अटैक है, क्वीन के जाने के लिए ई वन स्क्वायर ही बचा है, लेकिन ऐसा करने के बाद बिशप आया डी फाइव स्क्वायर पर और ई फोर पॉन के पिन होने का पूरा फायदा उठाया गया है। ई टेक्स डी फाइव का सीधा सा मतलब है रुक टेक्स सी वन, वो भी चेक के साथ क्वीन गंवानी पड़ जाएगी। तो बिशप गया यहाँ से ए फाइव स्क्वायर पर, पहले क्वीन पर अटैक बना, क्वीन ऑब्वियस है सिंपली एफ फोर स्क्वायर पर चली गई है और यहाँ सेंटर के इस इंपॉर्टेंट पॉन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। इस गेम को यहाँ से किस तरह से आगे बढ़ाया जाए, जैसे कि अगर यहाँ ई पॉन अभी पुश का आगे कर दिया जाए तो बिशप टेक्स एफ थ्री यहाँ पर ब्लैक पहले खेलेगा, जी टेक्स एफ थ्री होने का मतलब होगा रुक टेक्स ई फाइव, क्वीन पर अटैक बनेगा और क्वीन जहां कहीं भी अटेगी अगले मूव में ये एफ थ्री पॉन जरूर फंसेगा यहाँ ब्लैक के हाथों में। दूसरी ऑप्शन कि अगर यहाँ जैसे कोई भी मूव वाइट चले, रुक को मूव करे इधर कोई भी, तो bishop takes c four, e four pawn को बचाना बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पर Herman Pilnik ने डिसाइड किया कि वो rook takes d five, exchange down होंगे, ओके, नाइट टेक्स डी फाइव हुआ और फिर दोबारा वही issue, e four pawn pin है, लेकिन इस बार ई पॉन आगे पुश कर दिया गया है और नाइट बिल्कुल सेफ है, एलिमिनेट करने के लिए कम से कम यहाँ बिशप नहीं है। नाइट बी फोर और यहाँ इस बिशप पर अटैक है और अगर बिशप से ठीक है। वेल बिशप e4 रुक पर अटैक बना, रुक पहुंच गया सी एट स्क्वायर पर, देन हुआ H three, then F five, bishop पर अटैक। एन पेसेंट करने का तो सिर्फ एक ही मतलब है, बिशप डाउन होना। यहाँ पर बिशप गया वापस बी वन स्क्वायर पर। वाइट की गेम में इश्यूज देखिए आप, वाइट अभी भी अपने यहाँ ए वन रुक को टच नहीं कर पाया है और मेरे हिसाब से वो बहुत बड़ा ड्रॉबैक है उस गेम में इनका। नाइट सी सिक्स यहाँ बिशप पर अटैक बना, तो सिंपली हरमन ने अपने बिशप को डी टू स्क्वायर पर ले जाकर वापस क्वीन पर अटैक बनाया। ठीक भी लगता है, लेकिन कैन यू इमेजिन इट, यहाँ नाइट टेक्स ई फाइव का मूव आया वैसिली स्मिस्लोव का, और इस मूव के बाद Herman Pilnik ने रिजाइन कर दिया। रेजिग्नेशन का रीजन यहाँ पर मटेरियल एक्सचेंज दो तरीके से किया जा सकता है। सिंपली यहाँ अगर नाइट टेक्स ई फाइव वाइट जाता है इसके लिए तो क्वीन टेक्स ई फाइव होगा, मटेरियल एक्सचेंज होता रहेगा इस तरह से। और अब अगर हम बात करें मटेरियल वाइज, दो रुक्स यहाँ ब्लैक के पास होंगे, दो बिशप, ठीक है बिशप पेयर है, लेकिन एक रुक जो भी अभी तक भी डेवलप नहीं हुआ है। बिशप सी थ्री पहले बचाना ही होगा। यहाँ रुक पर अटैक होगा, रुक डी फाइव जैसे किसी स्क्वायर पर आएगा और अगले मूव में कुछ इस तरह की चेक्स जरूर आने वाली है, तो बिशप सी टू जैसा मूव वाइट को खेलना होगा। देन फर्दर ब्लैक इस गेम को कंप्लीटली डिक्टेट करता रहेगा। और दूसरी ऑप्शन जो कि बहुत बड़ा ब्लंडर होगा वो है बिशप टेक्स एफ फोर का, क्योंकि ऐसा करने के बाद तो knight takes F three check, G takes F three और यहाँ रुक टेक्स सी वन चेक के साथ बहुत ज़्यादा प्रेशर में वाइट रहने वाला है इस तरह से इस गेम में। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है सतीश धाईफुले जी के द्वारा बताई गई ये गेम ज़रूर आप लोगों को पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.